नमस्कार दोस्तों माई किसांदो चैनल पर आपका स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्त यस जाट और दोस्तों आज हमारे साथ जेविक किसान भाई ओम जी पाटिदार है ओम जी पाटिदार के बारे में मैं बता दो ओम जी पाटिदार जेविक खेती करने के साथ जेविक खे प्रश्टी में आपने वेजडी कंपोजर का उप्योग किया होगा जिव अम्रत का भी करते हों यह ना और कई सारे किसान भाईों को पशिक्षन भी देते हैं सर यदि हम इन दोनों का कंपेर करें तो क्या-क्या इन में जो है गून है और किसका उप्योग किसके लिए साधा होती है जैसा कि सभी को पता है कि गाएं के गोबर में 40-32 तरह के जीवन होते हैं और जिनका उप्योग करके हम अपनी खेती में अच्छे फसल प्राप्त कर सकते हैं वेजडी कंपोजर का काम होता है जो अप्शिष्ट हमारे खेत में है उसको डीकंपोज करना और उस स सभाइं के और किसान भाई बेजडी गंपोजर को फसलों की लिए भी देते हैं तो ग्रोथ के लिए जिवामृत बेश्ट है या फिर दिकंपोजर फसल की ग्रोथ के लिए वेजडी कंपोजर को इसलिए दिया जाता है क्योंकि उसमें Snodham की कुछ स्टंथ पता लगी हैं दो या तीन स्टेंट उसमें ट्राइकोडर्मा की है तो वो फसल के उपर लगी हुई फपुंद को हटा देता है और जिसके कारण ही फसल अच्छी ग्रोथ करती है जिवामरत जो है उसका काम होता है फसल को पोशन देना उसमें हम गोमुत्र जो मिलाते हैं वो यूरिया की जिवान निकाले गए है वो गाएं के गोबर से निकाले गए हैं उनकी संख्या दो या तीन हैं उनी का उपयोग अगर हम जिवामरत के साथ में ऐसानी से बनाया जा सकता है झा जिवामर ने वाली सभी वस्तों हमें अपने आसपास से ही मिल जाती है तो इसमें बहुत जादा परेशानी की आवशक्ता नहीं है गाएं का गोबर हर किसान के पास होता है गोमुत्र हर किसान के पास होता है जो डालों का जो बैसन है वो हर किसान के घर में मिल जाता है आसानी से पेड के न में सिर्फ मिठाज बची हुए जो खाने लायक ना हो ताकि किसान भाई अपना खर्चा बचा सके और जो गुड का खर्चा है वो तो हमें डीकंपोजर में भी लगाना है और वही हमें जीवामरत में भी लगाना है यानि कि दोनों ही जेविक खेते के लिए काफी महत्पुन ह जी बिल्कुल दोनों ही अपना अपना एक महत्पुनिस्तान रखते हैं और यह जहां डीकंपोजर डीकंपोज करने का काम करता है। तो वो अपनी फसल में जो अपसिस्ट खेत में पड़ा हुआ है, उसको डिकंपोस करने का काम करता है, और जीवामरत सीधे उनको पोशन देने का कारे करता है, तो दोनों का अपना एक महतुपूर्पूनिस्तान है, मैं किसान भाईयों को सला दूगा कि वो दोनों का ही उपय करें, और जादा से जादा उपयोग करने पर हमारे खेत की मिटी स्वच्छ हो पाईगी, और अच्छी मिटी अच्छी फसल हो पाईगी, सर आप हमारे किसान भाईयों को दोनों का उपयोग करने में क्या-क्या सावधानिया बरतनी चाहिए, और किसके समय दोनों का रखना चाहिए उसके बारे में भी किसान भायों को बताईए इन दोनों में अंत्राल की कोई विशेश आवशकता है नहीं क्योंकि जैसा कि पहले ही बताए जा चुका है कि गाएं के गोबर से ही जिवानों को लिया गया है डीकंपोजर में और जिवामरत में भी हम गाएं के गोबर का उप्योग करते हैं सावधानी ये रखनी है कि हमें जब साम का समय होता है उस टाइम पर उसका छिलकाव करना चाहिए अगर हम फसलों पर छिलकाव कर रहें तो और अगर पानी के साथ दे रहे हैं तो पानी खेत में परियापत नमी होनी चाहिए जिसके कारण वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिएगा हमारे चैनल को सब्क्राइब करिएगा साथ ऑम भाईया का जो चैनल है वहां पर भी विजीट जरूर करिएगा लिंक आपको डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगी जल्दी जानकरी के साथ एक नए वीडियो में तब तक के लिए जय भारत जय किसान